आज जो हमने हिप रिप्लेसमेंट्स करे थे, हमने दो हिप रिप्लेसमेंट्स करे थे आज, उसमें कितना सामान हमें रेडी रखना पड़ता है, जैसे कि हम एक्यूरेट रिजल्ट्स दें, हमारे पेशेंट्स की लेंथ जो है पैर की ऊपर नीचे ना हो जाए, कितना सामान हमें बनाना पड़ता है, कितना हमें बैकअप लगाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, हम देख रहे हैं कि आज जो हमने हिप रिप्लेसमेंट्स करे थे, हमने दो हिप रिप्लेसमेंट्स करे थे आज, उसमें कितना सामान हमें रेडी रखना पड़ता है, जैसे कि हम एक्यूरेट रिजल्ट्स दें, हमारे पेशेंट्स की लेंथ जो है पैर की ऊपर नीचे ना हो जाए, कितना सामान हमें बनाना पड़ता है, कितना हमें बैकअप लगाना पड़ता है। आप देख रहे हो यहाँ पे कि ये जो है हमारे पास हेड हैं, ये मेटल के हेड हैं जितने भी स्टेनलेस स्टील के दिख रहे हैं, ये जो पिंक पिंक दिख रहे हैं ये सिरामिक के हेड्स हैं सारे साइज़ के, ये लाइनर्स हैं, ये स्टेम है, ये कॉलर्ड स्टेम है, ये कॉलरलेस स्टेम है, ये स्क्रूज हैं हमारे पास, ये जो है सीमेंटिंग का भी बैकअप हम रख के चलते हैं। मतलब कि हाई वॉल्यूम सेंटर्स पे हम इतना सारा सामान लेके चलते हैं कि ना पेशेंट की एक मिलीमीटर भी लेंथ ऊपर नीचे हो सकती है। अगर ऑन टेबल हमें ऐसा लगता है कि बोन बहुत पोरस है तो हम कप चेंज कर सकते हैं, इम्प्लांट सीमेंटेड अनसीमेंटेड कुछ भी कर सकते हैं, हाइब्रिड कर सकते हैं। ऐसा कोई भी कंस्ट्रेंट नहीं होता बिकॉज एक हाई वॉल्यूम सेंटर है। ये सामान आप इमेजिन नहीं करेंगे कि करीब करीब ये पौने एक करोड़, एक करोड़ के आसपास का सिर्फ सामान सामान है। इतना ज़्यादा सामान हमें लेके चलना पड़ता है छोटी छोटी सर्जरीज के लिए। एंड जब हम इस तरीके का सामान लेके चलते हैं, सारा ये इम्पोर्टेड सामान लेके चलते हैं, तो हमारे रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा सुपीरियर रहते हैं। ऑब्वियसली हम एम आई एस के इंस्ट्रूमेंट्स तो हमारे पास होते ही हैं, बट वो रीयूज़ होते हैं। ये एक पेशेंट में एक बार जाता है और हर एक इम्प्लांट बार कोडेड होता है। कुछ लोग पूछते हैं कि सर क्या लगेगा, हमें कैसे पता चलेगा, तो एक एक इम्प्लांट पूरे वर्ल्ड में स्कैन हो सकता है, बार कोडेड होता है और उसके साथ स्टिकर्स भी मिलते हैं। जैसे कि आप ये स्टिकर्स देख रहे हो, हम जो लगाते हैं तो फाइव फाइव स्टिकर्स मिलते हैं एक एक चीज़ के। एक हॉस्पिटल में रहता है, एक ओटी में रहता है, एक डॉक्टर के पास रहता है, एक पेशेंट के पास जाता है, इस तरीके का होता है। And if you have any doubts you can contact us on our given numbers and we'll be very happy to help you. Thank you so much.